हालो सुरेंट्स पिछले वीडियो में ट्रिक्नोमेंट्रिकल रिश्यो का एप्लिकेशन दो कोशन से समझा जिसमें एक कोशन NCRT और एक सिंपल कोशन दिया था वन टी रिशो वास गिमन और बाकी टी रिशो और कोश्टी ठीटा और टैन थीटा की वैल्यू फाइन कर घंपली थे थोड़ा सब एक सबसे एक स्परेशन और हार्टर हार्टर कीश वह जाएंगे बंड बेसी रिमेंस लेंगे तो बेसिक यह है कि जेसर तीर इशो की वैल्यू चाहिए आपको एक्स्प्रेशन में उन सम तीर इशो की वैल्यू निकाल के रख लो और उस एक्स्प्रेशन रखोट करके सारे अलजेब्रा के रूल्स आपको पता हैं वह ऐसे प्लाई करते जाओ और भी जड़ता वैल्यू जैसे इस केस में साइन ए ना रिमेंबर अगर साइन ए घीवन है तो अशूल भी मारने हों या उन नहीं करना बी मार्ण करदो यह साइन ए तो यह आमने यहां मार कर दियां जहां थीटा मार करते थे च साइन एक फाइब थर्टीन डीटा उसे इत इस एड़ेशो ऑफ अपोजिट साइब एंड हाइब निउस तो फाइब उपोजिट पे मार्ग कर दें यहां और थर्टीन हाइब निउस पे मार्ग कर दें यहां तोब थीचाज अब लुट साइब थर्ट शाइब एक पैसरें ल्यून सagn holding chro multi will be 13 the whole square minus 5 the whole square the whole root you can calculate it yourself it will come out to be 12 169 25 144 root 12 so you can find it yourself now you must remember tangent a is the ratio of opposite to adjacent so this figure opposite to adjacent is fine by 12 now this expression value fine it is sign a sign a means 5 by 13 bracket start 1 by 1 minus 10 means 5 by 12 so we take lcm it is 12 12 minus 5 5 by 13 as it is or it is 5 by 13 into 7 by 12 or multiply to it will be 35 or 13 to 12 it will be 156 so value of this expression is 35 by 156 and click is the answer so value of this expression is 35 by 156 and click is the answer to the answer to the